दोस्तों कोई भी बालून बनाने सुपष बात करनें चाहता हूं अगर बालून की सैज 12 इंच है तो आप उसको 12 इंच तक ना बनाएं सबसे आप स्कूर स्को 2 इंच छोटा बनाएं गर jewel इंच है तो डिद का टीयोन आई नइच है तो आप इन शपश चीथ ताकि बलून लंबा चलेगा आपका फटेगा नहीं और लोंग टाइम के लिए आप यूज कर सकते हों एक दिन दो दिन तीन तो चलिए बलून आज बनाना शुरू करते हैं कर दोस्तों यह मैंने तकरीबन एट इंच सोरी 9 इंच का साइज यह आपको बताने के लिए मगर यह साइज मेरे साब से अच्छा भी लगता है ज्यादा बड़ा अच्छा नहीं लगता तो 9 इंच मैंने यूज किया है बनाने के पाद यह बलून को ऐसे ताकि उसकी हवा लूज नहीं होगी अच्छे से टाइट करो फिर इनको इसे मिक्स करो इस तरीके से आपको यह बलून का बनाना है और 6 मीटर का आर्च बनाने के लिए आपको इसका तक्रीबन अराउंड 38-40 पीस चाहिएगा तो मैं 40 पीस बना लेता हूँ ऐसा और देखते हैं यह 9 इंच का है तो 40 चलेगा अगर आप 11 इंच का बनाते हो तो तक्रीबन 37-36 हम लोग बनाते हैं कि साइज पर हिसाब से बलून कम जाद होते हैं तक्रीबन 200 के अंदर ही 6 मीटर 7 मीटर का आर्च बन जाएगा तो चाहिए झाल कर दो बनाते हैं झाल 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 हुआ है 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 हुआ है कि दोस्तों में यह पलूं डारने का तरीक तोड़ा बताने तो तो आपको तरीका थोड़ा में बता देता हूं आप यह रखो कि आपने सामने कोन सा कलर है जैसे में ब्लू और ग्रीन आपने सामने रख रहा हूं यह आप एसा डाल के और इसको गुमा दें और इसी तरीके से यह गुमता चला जाएगा आप इसी तरीके से बलून लगाए तो कि अब कि अब कि अब बार बार चेट करते रहें कि इसमें कि अब कि अब कि अब झाल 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 तो यह हमारा आर्श तैयार है और यह कि इतनी असानी से आर्श बन गया चार कर्ण में थोड़ा कर्फ्यूज आर्श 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 आर्शा यह दो आर्श यहां प्पी आर्श आर्श बैश्या खुर्ण और आपको यह वीडियो मुझे पसंद आया होगा और मेरा फर्स्ट वीडियो है जो मैं कर रहा हूं यानि मैंने कभी किसी वीडियो में अभी तक भॉइस रिकोर्डिंग के साथ में नहीं किया है करता हैं यूजिक डाल के करता था मगत वहली को मुझे एक्सप्लें करो हम लोग और में चैक्षाल्वाब करो है क्या क्यूद कर रहे हो लिए क्या ऐसे तो इंस्छाल्ला ऑभी मैंने इंस्ट्रेक्शन के साथ बनाये हैं और मेरे आगजी वीडियो इस ही तरीके से इंस्ट्र मैं उझे कमेंट कर सकते हैं और मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा कि जो भी क्वेस्टिन उसका आंसर देने की मैं कोशिच करूंगा इंशाल्ला तो आप मेरे चैनल में नहें तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अच्छे वीडियो में आपके लिए लेके आत लंगा